कॉलियर सांसत भारत सिंग कुश्वाहा ने भारती जंता पार्टी के संगठन पर्व सदस्ता अभियान को लेकर पत्रकार वारता आयो जुद्की उन्होंने कहा कि 2 सितंबर से पार्टी अध्यक्ष जेपी नडदा ने प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी को सदस्य बनाकर अभियान की शुरुवात कर दी है उसके बाल मद्रदेश में मुख्य मंत्री और मंत्री मंदल की सदस्यों को पार्टी की सदस्यता अगराकर प्रदेश में संगठन पर्व का शुभारम किया गया है इस संगठन पर्व का मुख्य उद्देश देश में 10 करोड से अधिक लोगों को भारती जंता पार्टी की सदस्ता दिलाना है आधिक बर्वार्टी जंता पार्टी के लिए पार्टी विस्तार के लिए और इजाब्स और करने के लिए 1 सितंबर से भारती जंता पार्टी कर सदस्ता अव्यान महापरव के रूप में प्रारम हमारे प्रदान मंत्री जी ने दो तारी को जो सदस्ता लेकर सवारम हुआ है इस अदस्ता अव्यान निश्चित रूप से दो चरणों में और मुझे जी कहती हुए प्रसंदता है कि भारती जनता पार्टी आज जो सिखर पे भारती अगर सबसे बड़ी पार्टी और दल की रूप में खड़ी है तो इसमें मैं ऐसा मानता हूं कि भारती जनता पार्टी का समय समय पर विस्तार सदस्या के मादिम से होता है सदस्यों की संख्या भारती जनता पार्टी की देश में लगातार बढ़ रही है आपको अगर धान ह होगा कि हमारे तत्कालिन जो ग्रह मंत्री हैं और पहले राष्टी अद्देश थे उनके नेतुर्थ में भारती जन्ता पार्टी के 10 करोड सदस देश के अंदर बनाए गए थे और यह लच 10 करोड की जगेवा 18 करोड देश के अंदर भारती जन्ता पार्टी के जो साधान सद सदस बनेंगे और प्रदेश के अंदर भी मैं समयता हूं एक करोड पचास लाग का लच रखा गया है और जिलों को भी टार्गेट दिया है संगठन ने जो रचना ते किये उसके अलावा भी जो भी जन्पृत्री हैं विधायक हैं सांसद हैं मुझे भी मैं सांसद बाद मे पहले भारती जन्ता पार्टी का कारकता हूं और यह स्वभागी मुझे प्राप्त हुआ है कि मुझे भी अलग से 25,000 नए सदस्ट बना कर देना है और भारती जन्ता पार्टी का यह केवल सदस्ता अभ्यार नहीं है यह महापरव है वह इस महापरव में हमारे हिवा जो जानकारी विस्तार से देने के लिए फ्रेश भारता का आईजिन्त किया गया है और निश्चेत रूप से मैं यह कहना चाहूंगा हमारे जिलात देची के नेत्त में जिले में सदस्ता का अव्यान पुरी तरह से प्रारम हो चुका है और लच्च भी ते हो चुके है किस मंड जिले में से यो लच्च हमारे नेत्त में दिया उस लच्च को हम आशिल सदस्त बना करें जाए